दोस्तों, ये हमारे subscriber हैं, उन्होंने comment किया है, ये आप देख सकते हो, ये comment किया है इन्होंने, और इनका प्रॉब्लम का solution आज हम कर देंगे अच्छे तरीके से। थोड़ा सा comment पढ़ते हैं इनका, भाई साहब का। देखिए, इन्होंने लिखा है, सर कोई भी कॉल डिटेल्स कैसे निकाल सकता है? सर कोई advocate है जो मेरे सारे इन्फॉर्मेशन इलीगल तरीके से निकाल रहा है मेरे फ़ोन से, कॉल रिकॉर्डिंग हो या फिर कॉल डिटेल्स हो, प्लीज़ सर सेव माई, मेरा ज़िंदगी को बचाएं। ठीक है, उसके बाद उन्होंने comment किया, सर मेरे व्हाट्सअप से कोई चैटिंग और कॉल का पता लगा सकता है क्या? सर इन दिनों ये हो रहा है इलीगल तरीके से, सर प्लीज़ बताओ। तो मैं आपका जो है ना प्रॉब्लम जो है समझ चुका हूँ और इसका पूरा जो है यहाँ पर आपको solution भी दे रहा हूँ। सबसे पहले तो जो है ये है कि कोई भी इलीगल तरीके से आपका फ़ोन रिकॉर्ड नहीं कर सकता है, कॉल डिटेल्स नहीं निकाल सकता है। अगर वो ऐसा कर रहा है तो आप सबूत के साथ जो है उस पर केस कर सकते हो, चाहे दुनिया का कोई भी आदमी हो। ठीक है, उसमें आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपका अधिकार है। आपके प्राइवेसी के साथ कोई खेल के खिलवाड़ नहीं कर सकता, आप, आप कानूनी मदद ले सकते हो। दूसरा चीज़ है कि कॉल डिटेल्स, आपका लोकेशन डिटेल्स, जो भी आप चैट कर रहे हो उसका डिटेल्स जो है बिल्कुल निकाला जा सकता है, क्योंकि आज मार्केट में जो है बहुत सारे चोर एप्लीकेशन मौजूद है। अगर गलती से किसी ने आपका फ़ोन ले लिया और उस ऐप को आपके मोबाइल में इंस्टॉल कर दिया तो आपका सारा डिटेल्स उनके पास जाता रहेगा। और इस तरह के मोबाइल ऐप आ गए हैं जो कि आपके मोबाइल में इंस्टॉल भी रहेंगे लेकिन आपको पता नहीं चलेगा, और वो आपका सारा डाटा जो है उठा उठा के भेजते रहेगा। अब इंटरनेट मोबाइल में आप ऑन करोगे, आपका डाटा उनके पास जाते रहेगा जिन्होंने आपके मोबाइल में उस तरह का चोर ऐप, ठीक है, स्पाई ऐप भी कह सकते हो, डाल दिया है। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिल चुका है कि कोई ऐसा आपके साथ कर रहा है तो आपको क्या करना है वो समझ लीजिए, क्योंकि आपके फ़ोन में वो मोबाइल ऐप कहाँ है वो तो दिख नहीं रहा है, आप उसको खोज नहीं पा रहे हो, तो उसके लिए solution क्या है ये समझ लीजिए। सबसे पहले आपको मोबाइल का जो सेटिंग होता है उस सेटिंग के अंदर में जाना है। उसके बाद आपको मोबाइल के जनरल मैनेजमेंट जो होता है, जनरल मैनेजमेंट के अंदर जाना है क्लिक करके। जनरल मैनेजमेंट के अंदर में एक रीसेट का बटन होता है, रीसेट बटन को आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है फैक्ट्री डाटा रीसेट, इसके ऊपर में आपको क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर देखिए रिसेट बटन है, लेकिन रिसेट बटन को जब क्लिक करोगे तो उससे पहले जान लो कि होता क्या है। रिसेट बटन जब क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल में जितना भी इंफॉर्मेशन होगा, जितना भी ऐप होगा, जितना भी डाटा होगा, सारा का सारा डाटा डिलीट हो जाएगा और आपका मोबाइल बिल्कुल नया हो जाएगा। इसलिए वार्निंग है हमारी तरफ से कि आपके मोबाइल में जो भी इम्पोर्टेंट फ़ोटो हो, डॉक्यूमेंट हो, उसको सबसे पहले आप, आप किसी पेन ड्राइव में, मेमोरी कार्ड में उसको बैकअप कर लीजिए सबसे पहले, उसके बाद ही रिसेट कीजिएगा। क्योंकि रिसेट करने से होगा ये कि आपके मोबाइल में सारा डाटा डिलीट हो जाएगा और उसके साथ-साथ अगर किसी ने आपके मोबाइल में चोर ऐप, स्पाई ऐप को इंस्टॉल किया हुआ है तो वो भी डिलीट हो जाएगा उसके साथ-साथ, और आपका मोबाइल बिल्कुल नया हो जाएगा। तो जिसने भी आपके डाटा को चुराया, चुराया है या चुरा रहे हैं, आपके फ़ोन से कॉल से कॉल का डिटेल, चैट का डिटेल या जो भी डिटेल्स है वो सब बंद हो जाएगा। और जब बंद हो जाएगा तो उसके बाद ध्यान रखिएगा कि कभी भी किसी को फ़ोन वगैरह मत दीजिएगा, नहीं तो फिर से दोबारा ऐसा हो सकता है कोई आपके मोबाइल में फिर से छेड़खानी कर देगा तो फिर आपको दिक्कत हो सकता है। इसलिए मोबाइल को अपना हाथ में रखिए, सेफ रखिए और पासवर्ड लगा के रखिए। तो ये सब वार्निंग मैंने दे दिया आपको। उसके बाद आप अपना रिसेट को क्लिक, क्लिक कर दीजिए, आपका रिसेट हो जाएगा फ़ोन। उसके बाद फिर से अपना स्टार्ट करके थोड़ा थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसमें टाइम लगता है। उसके बाद मोबाइल नया हो जाएगा तो अपना ईमेल आईडी वगैरह डाल के अपना फिर से अपना फ़ोन को आप चला सकते हो। और जो भी अपना सामान आपने बैकअप किया है डाटा वगैरह, उसको फिर से अपने इसमें डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। मैं ऑलरेडी कितना बार भी मैं ऑलरेडी कितना बार कर चुका हूँ इसके, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कर सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।